हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? यार इतने दिनों से मैंने व्लॉग नहीं बनाया और मैं जब व्लॉग बनाती हूँ शुरुआत ही इस बात से करती हूँ कि इतने दिनों से व्लॉग नहीं बनाया। लेकिन आज हम लोग जो है एक शादी अटेंड करने के लिए आए थे तो घर में बिल्कुल भी टाइम नहीं था, अभी बहुत ज़्यादा अंधेरा है। हो सका तो मैं व्लॉग थोड़ा सा शूट कर लूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे तो मेरे बल्ब हैं इनर कॉर्नर्स के, वो जल रहे हैं। अफान, हेलो अफान, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। ओके जी, मनी बसेस चेक करें, शादियों का ऐसा सीज़न है माशाल्लाह से। ओए डरावने ही बन गए, ठहरे कोई लाइट आने दें। ओके गाइस, बच्चे जो है माशाल्लाह से सुबह स्कूल गए थे, फिर ट्यूशन गए थे और फिर उसके बाद अभी उनको तैयार करके साथ लाई और दोनों पीछे सो चुके हैं, <laughs> दोनों खराटे ले रहे हैं, इतने थके हुए हैं ना। हम लोग आए हैं यहाँ पर मुग़ल आज़म और हमें ये नहीं पता कि हमने कोई बंदा पहचाने आप। एक्चुअली जो शादी है वो नुमान के फ्रेंड की है, तो पराई शादी और अब्दुल्ला दीवाना <laughs> ऐसा कैसे हो सकता है। मैं पहले ही कह रही थी सीज़न हमें कोई शादी नहीं आई, फाइनली कोई शादी आ गई है, ठीक है।
ओके जी गाइस, शादी सीज़न है तो मुझे बहुत ज़्यादा मैसेजेस इंस्टाग्राम पे आते हैं कि आप ये हमारे ड्रेसेस के हिसाब से हमें मेकअप करना बता दें। तो रिक्वेस्ट इतनी ज़्यादा है कि मैं सारों की पूरी नहीं कर सकती। आपको क्या करना है कि अपने क्रीज एरिया में ना कोई भी आप लोग बेसिक कलर जो होते हैं वो अप्लाई कर लिया करो, कोई लाइट कलर अप्लाई किया करो, थोड़ा सा फिर उसे डेप्थ दे सकते हो आप किसी भी ब्राउन मेरून शेड से, ठीक है ना। बिल्कुल हल्का हाथ रखते हुए। और ब्लेंडिंग आप लोगों ने क्रीज एरिया में अच्छा करना है। अब सिंपली लिड पे आप वो वाला कलर यूज़ कर लो जो आपके ड्रेस का कलर है, ठीक है। इस इस सूरत में आपने अपना जो लिप्स हैं वो न्यूड रखने हैं, लेकिन अगर आपने लिड्स को अपने ड्रेस के साथ मैच नहीं करना, फिर आप लोगों को जो भी उस पर काम हुआ हुआ है गोल्डन कलर में, सिल्वर कलर में, जिस कलर का भी हुआ है वो वाला मेटेलिक शेड अप्लाई कर लो, ये बहुत ही अच्छी आइज़ लगती हैं। अभी देखें मैंने ब्लू अप्लाई किया था क्योंकि इनकी ब्लू मैक्सी थी और इनके क्लाइंट की डिमांड थी कि हमें स्मोकी ब्लू आइज़ चाहिए। तो मैं देखें क्रीज एरिया में दोबारा से ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करूँगी ताकि बहुत नाइस सा इफेक्ट आए, बड़ा स्मोकी सा, बड़ा प्यारा से। मैंने ब्राउ बोन को हाईलाइट कर लिया है। ज़्यादा कोई ट्यूटोरियल मैं शूट नहीं कर पाई, लेकिन इंशाल्लाह फाइनल लुक इनकी शेयर करूँगी। थोड़ा सा हेयर स्टाइलिंग में आपके साथ शेयर हो जाएगी। यहाँ पर आप थोड़ा सा मैस को इग्नोर कर सकते हैं और मेरी माशाल्लाह से जो इतनी गंदी लीड है <laughs> वो भी आप इग्नोर कर दें। अच्छा, बैक कोमिंग करने के लिए ना आप लोग हमेशा फ्रंट सेक्शन को ना अच्छे से बैक कोमिंग कर लिया करें। आय हाय, बैक कोमिंग बोल रही हूँ, क्रिम्प कर लिया करें, उससे ना बाल हैंडल करना बहुत ईजी हो जाता है। फ्रंट में एकदम वॉल्यूम आ जाता है। आप देखें पीछे से आप इनके बालों का वॉल्यूम माशाल्लाह से देख रहे हैं, लाइक आई मीन कि बहुत कम है, लेकिन हमने क्रिम्पिंग कर दी है। अभी आप फाइनल जब लुक देखेंगे तो माशाल्लाह आगे फ्रंट जो है इतना हैवी और इतना, क्योंकि पीछे इन्होंने विग लगानी थी, ठीक है। मेरे पास जो भी क्लाइंट्स आते हैं, क्योंकि मेरे पास विग्स अवेलेबल नहीं है, लेकिन मार्केट में आपको पता है बहुत तरह से विग्स मिल जाती हैं।
सिंपल सिंगल सिंगल एक चुटिया के हिसाब से मिलती हैं, वही हमने इनके बैक पे ना जूड़े पे दो जो हैं उनको रैप किया था, बल्कि एक कोई मैसी करके रैप कर दिया था। तो फाइनल लुक आप देखिएगा कितनी अच्छी लग रही है। ये एक सिंगल चुटिया आपको बाज़ार में मार्केट से मिल जाएगी बहुत ईजीली, ठीक है। और सर पे हेड पे लगाने वाली बालों पे बहुत सारी एसेसरीज़ मिल जाती हैं, आप लोग अपने ड्रेस से मैचेस बाय कर सकते हो। अभी इसके बैक पर हम ये सेट कर रहे हैं और फ्रंट का जब आप देखोगे ना, जब हम फाइनल बनाएंगे बैक कोमिंग में आप देख सकते हो कितना ज़्यादा वॉल्यूम आया हुआ है। लेकिन मुझे सच याद है कि जो क्लाइंट हैं पैड भी लेकर आई थी, तो हमने इनके बैक कोमिंग के अंदर पैड भी सेट किया है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा नीट कर रही हूँ इनके बैक कोमिंग को। जो फ्रंट वाले पोर्शन पे जो लंबे वाले पैड होते हैं ना फिलिंग करने के लिए, ताकि आपको एकदम हाइट से मिल जाए। अब ये देखें, ये फ्रंट पार्ट मैंने कुछ इस तरह से बनाया है और कितना ज़्यादा हैवी बाल लुक लग रहे हैं। मैंने इसके अंदर कोई बैक कॉमिंग नहीं की, जस्ट हमने इस फ्रंट पार्ट को अच्छे से क्रिम्प किया है और दूसरी तरफ से हमने इस तरह से स्टाइल दे दिया है। और ये सारी लाइंस आपने मेक श्योर करनी है नीट हो, स्प्रे करके आपने सेट कर देना है। अच्छा जी, यहाँ पे दूसरी बहन थी इनकी, उनका मेरून कलर का ड्रेस था। I think इनका आई मेकअप मैं शूट नहीं कर पाई, लेकिन इनका भी आई मेकअप जो है हम लोगों ने ड्रेस से मैच रखा था। अब ये देखें, जो आपने जूड़ा इस तरह बन सा बना लेना है पीछे, इसके ऊपर जो हम आपको सिंगल वाली चुटिया बाज़ार से आराम से मिल जाएगी। विग्स बहुत तरह की मिलती हैं, आप लोगों ने अपने बालों से मैच लेनी है, अपनी पसंद की लेनी है, ठीक है। कर्ल्स वाली मिलती हैं, वेवी मिलती हैं, स्ट्रेट मिलती हैं। You pin के साथ देखिए हमने इसको जूड़ा को सेट किया और उसके ऊपर ये जो है चुटिया वाली सिंगल चुटिया थी उसको रैप किया और वो कितना मैसी सा, कितना प्यारा सा बन गया। और साइड से आपने सारी लाइंस नीट करनी है और फ्रंट पार्ट हमने क्रिम्प किया हुआ था तो बहुत अच्छा सा वॉल्यूम आ गया और बड़ा हैवी सा प्यारा सा ब्राइडल, ब्राइडल तो खैर नहीं है। माशाल्लाह से दोनों जो हैं दूल्हे की बहनें थीं तो उन्हें बड़ा अच्छा सा हैवी सा लुक चाहिए था। आ, आपको पता है कि जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं वो ज़रा प्रोमिनेंट होते हैं, तो मैक्सीज़ इनकी बहुत ही ज़्यादा प्यारी थी, तुर्की स्टाइल में थी और स्पेशल इनकी तुर्की से I think इनको गिफ्ट आया हुआ था। तो मैं इनका बैक साइड दिखा रही हूँ और गला बहुत ही खूबसूरत था। मैं जब भी इंस्टाग्राम पे मैं शेयर कर रही होती हूँ ना स्टोरीज़, तो बहुत ज़्यादा मैसेजेस आते हैं, आप ही आप इनके ड्रेसेस कहाँ से लिए हैं हमें भी बताएं। तो गाइज़ मुझे भी ए, आपको पता है कि नहीं पता होता, लेकिन मैंने इनसे पूछ लिया था। आप लोग डिज़ाइन कॉपी कर सकते हो, ठीक है, आप लोग मार्केट में सर्च कर सकते हो। तो कलर्स भी दोनों के बहुत ही ज़्यादा प्यारे थे। अच्छा, यहाँ पे नेक्स्ट डे है और हमारे पास नेक्स्ट क्लाइंट्स हैं जिनके हम बाल बना रहे हैं। तो बालों का जो वीडियो ट्यूटोरियल है बहुत ज़्यादा आप लोग रिक्वेस्ट करते हो, तो मैंने सोचा कि मैं व्लॉग चैनल पर ये शेयर करती हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरे व्लॉग कोई आजकल इतने ख़ास बना नहीं रही, बहुत ज़्यादा टफ़ लाइफ, बिज़ी रूटीन है, लेकिन इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि आप लोगों के साथ अपना काम शेयर करती रहूँ। जितनी भी लड़कियाँ मेरे से रिक्वेस्ट करती हैं कि आप ये बालों के जो है ज़्यादा से ज़्यादा ट्यूटोरियल शेयर करें, तो मेरा इंशाल्लाह दिल है कि प्रॉपर हेयर स्टाइलिंग की वीडियो आपके साथ मेन चैनल पे शेयर किया करूँगी। जो क्लाइंट के टाइम आपको पता है टाइम कम होता है, कोई कैमरा पकड़ने वाला नहीं होता या मोबाइल पकड़ने वाला, तो जल्दी जल्दी में हमें जितना भी मिला है मैंने थोड़ा सा वीडियो क्लिप शूट करवाया है। अच्छा, यहाँ पे माशाल्लाह से क्लाइंट के बाल बहुत ज़्यादा हैवी थे, हमने इनको क्रिम्प इतना नहीं किया।
अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा हैवी हो तो आपको क्रिम्प करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। और ब्राइडल में ही आपको जो बैक कॉम्बिंग में पता है आपको ज़्यादा सारी हाइट और ज़्यादा टफ चाहिए होती है। party makeup में इतना आपको हैवी किस्म की बड़ी सॉफ्ट बड़ी नाइस सी आपको बैक कॉम्बिंग चाहिए होती है। तो आपने जो फ्रंट का क्राउन छोड़ के जो उसका पीछे वाला आपका पार्ट है ना, वहाँ पर आपने एग्जैक्टली करना है। अच्छा, बैक कॉम्बिंग भी कई तरीक़ों से होती है, कईयों की बहुत ज़्यादा हाइट पर होती है फ्रंट करके, कईयों की थोड़ा बैक पर बिठा कर करते हैं, थोड़ा सा बैक साइड पर, वो बहुत एलिगेंट और मुझे तो वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो जैसे आजकल वो लेटेस्ट बैक कॉम्बिंग है जो पहले ज़माने में आता था, बिल्कुल क्राउन एरिया पे ऐसे उठी हुई बहुत ज़्यादा, वो इतनी अच्छी लगती है। हर एक अपना डिफरेंट चॉइस होती है, वो क्लाइंट की मर्ज़ी पे भी होता है उनको कितनी हाइट चाहिए। लेकिन आप लोग उन्हें सजेस्ट भी कर सकते हो आपके सैलून में जैसे कोई आता है कि ये वाली चीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है, ये आपके फेस पे सूट कर रही है। अच्छा, यहाँ पे आप लोगों ने साथ साथ स्प्रे करते जाना है, साथ साथ नीट करते जाना है। एक और सेक्शन मैं उठाऊंगी क्राउन एरिया से और इसी को दोबारा से हम नीट करके बैक कॉम्बिंग में हाइट देख रही हूँ कि कितनी देनी है। एक मैसी से आप लोग अंदाज़ा कर लिया करें। इसके बाद आप लोगों ने इसको मज़ीद साइड पार्ट जो हैं उनमें भी बैक कॉम्बिंग करके नीट करके आप लोगों ने करना है, ठीक है ना। और हेयर स्टाइलिंग मैं आप लोगों को सच्ची में बताऊं बहुत इजी है, बहुत। मेरे जैसा बंदा जो शुरू से कहता था कि भाई हेयर स्टाइलिंग नहीं आती, हेयर स्टाइलिंग नहीं होती, मुझे नहीं आती, लेकिन बिलीव मी जब मैंने करनी स्टार्ट किया तो इससे ज़्यादा हलवे वाली कोई मुझे चीज़ नहीं लग रही और मुझे इतनी फेवरेट हो गई है ना। मैं इंशाल्लाह इसके बहुत सारे ट्यूटोरियल्स आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। बस मसला ये है टाइम नहीं होता, क्योंकि आपको पता है मेकअप करके मैं थोड़ा सा थक जाती हूँ, थकावट ऑटोमेटिकली हो जाती है। लेकिन मेरा यही दिल होता है कि मैं हेयर भी खुद ही पकड़ लूँ, मुझे इतना मज़े का हेयर का काम लग रहा है ना। मैं इसके ट्यूटोरियल्स भी आपके साथ शेयर करूँगी इंशाल्लाह। अच्छा, यहाँ पे देखें बैक कॉम्बिंग आप लोगों ने साइड से भी अच्छी तरह नीट करनी है और पिन अप कर देना है अच्छी तरह, ठीक है। अच्छा, जो पार्टी हेयर स्टाइल होती है उसमें बहुत सारे ऑप्शन होते हैं कि अगर आप लोगों ने ऐसे पिन अप करके आप पीछे जो है बाल खुले छोड़ के आप कर्ल्स भी डाल सकते हैं, लेकिन क्लाइंट को जो है पीछे जूड़ा चाहिए था मैसी सा, तो अभी हम इसको मज़ीद नीट करके पोनी डाल के ना थोड़ा सा, और फिर सारे बालों में आपने थोड़े मोटे वाले कर्ल्स डाल लेने हैं। और कर्ल्स डालने के बाद मैंने थोड़ा सा स्पीड अप में कर दिया। यहाँ पर सारे कर्ल्स को मैसी मैसी पकड़ के you pin के साथ आपने ऊपर टक करते जाना है, तो वो बहुत ही प्यारा बहुत ही मैसी सा ना एक जूड़ा सा बन जाता है। अच्छा गाइज़, आप लोगों के साथ ये तो मैं शेयर करना भूल गई कि मेरा जो स्टूडियो है वो होम बेस है। आपको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में एकदम हाई एंड मेकअप मिलेगा, ठीक है। अभी रिसेंटली माशाल्लाह से मैंने वलीमा ब्राइड रेडी किया, उनका भी व्लॉग मैं एक दिन शेयर करूँगी आपके साथ। बहुत प्यारी और हसीन लग रही थी माशाल्लाह। लाइक आपकी बेस जो है वो बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग और स्टेइंग पावर उसकी बहुत अच्छी होती है। अच्छा, बेस के बारे में ना बहुत सारे कंसेप्ट हैं कि अच्छी सी मोटी सी थिक लेयर ही होगी तो वो ज़्यादा देर चलेगी। तो अभी बहुत ज़्यादा टाइम बदल गया है, लाइक प्रोडक्ट्स में जो रेंज में अच्छे वाले प्रोडक्ट आप यूज़ करते हो उसकी स्टेइंग पावर बहुत ज़्यादा होती है। लाइक आपका फेस बिल्कुल नेचुरल लगता है। जब बिलीव में जब मैंने अपनी ना वलीमा ब्राइड रेडी की तो जो मैं माशाल्लाह से उनके साथ आई हुई थी, एकदम उनके मुंह से निकला कि ये तो बिल्कुल भी मेकअप की दुकान नहीं लग रही। आपको पता है कि अक्सर औकात क्लाइंट को जब मेकअप किया जाता है या वो पार्लर से निकलती हैं तो एकदम मेकअप की दुकान बनी होती हैं, लाइक मोटी सी बेस क्लियर है, ब्राउज़ बहुत ज़्यादा ड्रॉ किए होते हैं और अजीब सी आइज़ बनी होती हैं। तो मुझे इतनी खुशी हुई ना, कहती हैं यार आपने इतना फ्रेश और ग्लोई और ऐसे नेचुरल मतलब लग रहा है हर चीज़, कोई भी मेकअप की दुकान नहीं है लग रही। और माशाल्लाह से वो वलीमा ब्राइड लग भी बहुत बहुत ही ज़्यादा हसीन रही थी। मैंने बड़े दिल से उनको मेकअप किया था और बड़ी खूबसूरत उनकी मेटेलिक ग्लिटरी आइज़ मैंने बनाई थी। मैं कोशिश करूँगी वो सेम वाला ट्यूटोरियल जो है किसी मॉडल पे करके आपको दिखाऊं। अच्छा ये देखिए, अब आपने सारे जब हम कर्ल कर लेते हैं तो वो राउंड करना उनको जो है सर्कल करना बहुत इजी हो जाता है बालों को। वैसे अगर आप कर्ल्स ना भी करो हाथ की मदद से भी कर सकते हो। देखें बिल्कुल थोड़ा सा डार्क आ रहा है लेकिन बहुत ही प्यारा बन लग रहा था। इस तरह आपने बाद में फ्रंट वाले बालों को भी कर लेना है, ठीक है। तो ये जनाब इन क्लाइंट का जो पूरा लुक है, थोड़ा आइज़ का वो मैं एंड पे लगा दूँगी। इनका आइज़ मेकअप बहुत ही प्यारा था, ब्लैक स्मोकी आइज़ मैंने किया था क्योंकि इनकी ब्लैक मैक्सी थी। और वेरी सॉरी पूरा फेस तो मैं शेयर नहीं कर पाऊँगी, लेकिन ये है इनका फाइनल लुक है यहाँ पर। अच्छा हेयर स्टाइल के साथ थोड़ा सा हमारे साथ ये हुआ कि क्लाइंट को फाइनल सूट नहीं कर रहा था, तो हमने ऑन the spot थोड़ा सा हमें मेहनत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन हमने जल्दी से वो वाला हेयर स्टाइल खोला और उसके बाद मैंने उनको ये वाला ब्रेड बनाई और साइड से बड़ा प्यारा सा बारबी सा लुक दिया जो उनको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। अच्छा जी, इसके अलावा एक और क्लाइंट थी हमारे, बिल्कुल बात पकी रस्म के लिए उनका ये मैंने मेकअप किया था और ये बहुत ही प्यारे से हेयर स्टाइल बनाया था। होप सो पसंद आया होगा।